फाइटर जेट का डिजाइन बनाना बचपन में रामेश्वरम में मैं और मेरे दोस्त विद्यालाई से पैदल घर वापस आया करते थे हम रोज गाउं के तालाब के किनारे कुछ देर रुखते मेरे दोस्त तालाब की लहराती सतह पर कंकड फीकने का अभ्यास करते और मैं बैठा सारसों और समुद्री पक्षियों को आकाश में उडान भरते देखता उनकी उडान देखते हुए मैं भविश्य के सपनों में खो जाता था जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ मुझे अपना लक्षे स्पष्ट दिखाई देने लगा मेरी समझ में आ गया था कि अपने सपने सच करने के लिए मुझे इंजीनरिंग की पढ़ाई करनी होगी मदरास इंस्टिट्यूट आफ टेक्नॉलोजी तकनीकी अध्ययन के लिए दक्षन भारत में सबसे अच्छा संस्थान था मैंने बड़ी मेहनत से पढ़ाई करके स्कॉलर्शिप हासिल के ताकि मैं इस संस्थान में पढ़ सकूँ उस दिन मुझे अपना लक्षय और भी साफ दिखाई देने लगा जब मैंने M.I.T. में कदम रखा M.I.T. के परिसर में दो बड़े विमान प्रदर्शन के लिए रखे गए थे मुझे अच्छी तरह याद है कि बाकी छात्रों के छात्रावास में चले जाने के काफी देर बाद तक भी मैं विमानों के पास बैठा रहता था इनके निर्मान और डिजाइन ने मेरा मन मह लिया था और मेरे मन में भी किसी दिन ऐसा ही विमान बनाने का सपना जागने लगा था इंजिनरिंग की पढ़ाई के दौरान आखरी प्रोजेक्ट के लिए मुझे कक्षा के चार और साथियों के साथ मिलकर एक फाइटर जेट विमान डिजाइन करने को कहा गया हमने काम आपस में बांठ लिया एक दिन मेरे काम की प्रगती की जानकारी लेने के बाद हमारे अध्यापक ने मुझ से कहा अब्दुल मैं तुमारी कारिय योजना से सच मुझ निराश हुआ हूँ मैंने तुमसे कहीं बेहतर काम की अपेक्षा की थी मैंने उन्हें कई कारण बताए लेकिन उन्होंने मेरी एक नस सुने आखिर मैंने विनिती की सर मुझे एक महीने का समय दीजी मुझे विश्वास है कि मैं बेहतर डिजाइन बना लूँगा उन्होंने मुझे पर नजर डाली और बोले देखो नौजवान मैं तुम्हें तीन दिन दे रहा हूँ अगर सोंबार की सुभै तुमने मुझे इससे बेहतर डिजाइन न दिखाया तो शायद तुम्हें अपनी स्कॉलर्शिप से हाथ धोना पड़ेगा मैं स्तब्ध रह गया मेरा भविश्य, मेरे सपने, स्कॉलर्शिप पड़्टे के थे उसके बिना मैं कुछ नहीं कर पाता मेरे पास डट कर काम करने के अलावा कोई चारा नहीं था उस रात मैंने पलक तक नहीं चपकाई अगली सुबह बस गंटे भर आराम किया जरा सा कुछ मुह में डाला और फिर काम में जुट गया रविवार की सुबह मैं काम खत्म कर ही रहा था कि अच्छानक मुझे लगा जैसे मेरे पीछे कोई खड़ा है मुढ कर देखा तो पाया मेरे अध्यापक मेरी ड्रोइन को बड़े ध्यान से देख रहे थे मेरे काम को अच्छी तरह जाचने के बाद उन्होंने मेरी पीछ थप थपाई और बोले मैं जानता था कि काम पूरा करने के लिए बहुत कम समय देकर मैंने तुम पर दबाब दाला लेकिन मैंने कभी उमीद नहीं की थी कि तुम इतना बड़िया काम कर दिखाओगे अध्यापक जी की बात सुनकर मुझे इतनी राहत और खुशी मिली कि मैं भूल ही गया था कि पिछले तीन दिनों में मैं खाना, सोना, सब भुला कर काम में जुटा रहा था ना सिर्फ मेरी स्कॉलर्शिप जारी रही बलके मदरास इंस्टिट आफ टेक्नॉलिजी की परीक्षा भी मैंने बहुत अच्छे अंकों से पास की मैं विमान का डिजाइन बनाने का अपना लक्ष पाने में सफल रहा था और अब विमान उडाने के अपने सपने के भी बहुत खरीब आ गया था मैं सूच कर ही उल्लास से भर उठता था कि बच्पन में देखे समुद्री पक्षियों की तरह मैं भी जल्द ही आकाश में उडान भर पाऊंगा कि बहुत के अच्पन के आकाश में उल्हा था ढागने कार में पालास से उल्हान कि बहुत कर हां झालास